हेलो एवरीवन, exam warrior में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, BPSC TRE 3 और TRE 4 के GK/GS के प्रैक्टिस सेट को आगे बढ़ाते हुए आज की इस वीडियो में हम प्रैक्टिस सेट नंबर 18 के प्रश्नों को देखेंगे। इसके पहले की वीडियो में हम 17 प्रैक्टिस सेट को कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ चैनल पर जाके देख सकते हैं। दोस्तों, इसमें आपको इतिहास, भूगोल, विज्ञान, EVS, पॉलिटी, करंट अफेयर और बिहार स्पेशल GK/GS के प्रश्न देखने को मिलेंगे, जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, यह वीडियो PRT 6 to 8, TGT, PGT सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखिएगा। और अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो ज्वाइन कीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, लॉर्ड लिटन ने शस्त्र अधिनियम कब पारित किया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। लॉर्ड लिटन ने शस्त्र अधिनियम कब पारित किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 1878 में। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। व्याख्या देखते हैं, व्याख्या इंपॉर्टेंट है, यहां से आपके कई सारे प्रश्न क्लियर होंगे, ठीक है, तो इसको ध्यान से देखिएगा। लॉर्ड लिटन ने 1878 में भारतीय शस्त्र अधिनियम पारित किया, जिसके अनुसार भारतीयों के लिए बिना लाइसेंस के हथियार रखना एक आपराधिक अपराध था। ध्यान रखिएगा, यह अधिनियम अंग्रेजों पर लागू नहीं था, सिर्फ भारतीयों पर लागू था। और भारतीय शस्त्र अधिनियम को आयुध अधिनियम भी कहा जाता है, ठीक है, आयुध अधिनियम भी कहा जाता है इसे। कौन लाया था इसे? तो लॉर्ड लिटन। कब लाया था? तो 1878 में। लॉर्ड लिटन की बात करें तो लॉर्ड लिटन 1876 से लेकर 1880 तक भारत का वायसराय था, 1876 से 1880 तक। और इसी के समय में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया था, बहुत इंपॉर्टेंट है। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कब आया था? तो 1878 में आया था। शस्त्र अधिनियम यानी आर्म्स एक्ट 1878 में। इसी के समय में दूसरा अफगान युद्ध, दूसरा अफगान युद्ध 1878 से 1880 तक, किसके समय में? तो लॉर्ड लिटन के समय में। राजकीय उपाधि अधिनियम ये कब आया था? तो 1876 में, ये भी आपका लिटन के समय में आया था। आईसीएस की परीक्षा में प्रवेश की आयु 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैंने पढ़ाया भी इसको। आईसीएस की परीक्षा में प्रवेश की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किसने किया था? तो लॉर्ड लिटन ने किया था। ये सारे पॉइंट आप लोग ध्यान रखिएगा, यहाँ से आपके कई सारे प्रश्न बनते हैं, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। जिया तरंग आंदोलन कहाँ प्रारंभ हुआ? इंपॉर्टेंट है, BPSC के द्वारा पूछा गया प्रश्न है। जिया तरंग आंदोलन कहाँ प्रारंभ हुआ था? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा मणिपुर में। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिया तरंग आंदोलन सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान मणिपुर में प्रारंभ हुआ था। जो जिया तरंग आंदोलन था सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान मणिपुर में यह प्रारंभ हुआ था। इस आंदोलन में जनजातियों की सक्रिय भागीदारी थी। इस आंदोलन के नेता जदोनांग को सरकार ने 29 अगस्त 1931 को फांसी की सजा दे दी। उसके पश्चात इस आंदोलन का नेतृत्व उनकी चचेरी बहन रानी गाइदिन्ल्यू ने किया। जवाहरलाल नेहरू ने गाइदिन्ल्यू को रानी की उपाधि दी थी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कि गाइदिन्ल्यू को रानी की उपाधि किसने दिया था? तो जवाहरलाल नेहरू ने दिया था। ठीक है, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, प्रसिद्ध पुस्तक the economic history of India के लेखक कौन थे? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। The economic history of India के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रमेश चंद्र दत्त, यानी आरसी दत्त। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Ramesh Chandra Dutt economics history of India पुस्तक के लेखक हैं, जो आर्थिक उपनिवेशवाद की आलोचना करती है। इस पुस्तक को भारत के आर्थिक इतिहास पर पहली पुस्तक माना जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, प्रथम भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रथम भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया था? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा धोंडो केशव कर्वे ने। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। श्रीमती नाथीबाई दामोदर ठाकरसे महिला विश्वविद्यालय यानी S N D T women's university देश का पहला महिला विश्वविद्यालय था, जिसकी स्थापना धोंडो केशव कर्वे ने 1916 में की थी, जो मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1916 में। और ये कहाँ पे है? तो मुंबई महाराष्ट्र में यह स्थित है। धोंडो केशव कर्वे की बात करें तो केशव कर्वे प्रसिद्ध समाज सुधारक थे। उन्होंने महिला शिक्षा और विधवा विवाह में महत्वपूर्ण योगदान दिया। उन्होंने अपना जीवन महिला उत्थान को समर्पित कर दिया था। ध्यान रखिएगा, इन्हें 1958 में भारत रत्न भी दिया गया था। ठीक है, 1958 में इन्हें भारत रत्न भी मिल चुका है। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन को संबोधित करने वाली पहली महिला कौन थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन को संबोधित करने वाली पहली महिला पूछा है, ना कि अध्यक्षता करने वाली। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C Kadambini Ganguly. Option C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर प्रश्न में पूछा होता कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला कौन थी, तो एनी बेसेंट होता तब। ठीक है, अध्यक्षता पूछा होता तो प्रथम महिला कौन थी? एनी बेसेंट थी। एनी बेसेंट ने 1917 कलकत्ता अधिवेशन की इन्होंने अध्यक्षता की थी। अगर यहाँ पे पूछा जाए कि सरोजिनी नायडू के बारे में, तो सरोजिनी नायडू प्रथम भारतीय महिला थी। ठीक है, कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली प्रथम भारतीय महिला थी। प्रथम महिला एनी बेसेंट और प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो सरोजिनी नायडू थी। सरोजिनी नायडू ने 1925 कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। लेकिन प्रश्न में पूछा है कि कांग्रेस अधिवेशन को संबोधित करने वाली पहली महिला कौन थी, तो कादम्बिनी गांगुली। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। महिला चिकित्सक कादम्बिनी गांगुली ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वर्ष अठारह सौ नवासी के बंबई अधिवेशन में भाग लिया। वह कांग्रेस के इतिहास में वह भाषण देने वाली पहली महिला बनी। अगर हम बात करें अठारह सौ नवासी में जो बंबई अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता किसने किया था, तो विलियम विडरबर्न ने इसकी अध्यक्षता की थी। इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, भारत की पहली सफल सूती कपड़ा मिल की स्थापना कहाँ हुई? भारत की पहली सूती कपड़ा मिल की स्थापना कहाँ पे हुई थी? तो बंबई में। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत की पहली सफल सूती मिल बंबई में स्थापित की गई थी। बंबई में स्थापित होने वाली पहली सूती mill Bombay spinning and weaving company थी। इसका नाम था, इसको भी ध्यान रखिएगा। इसकी स्थापना अठारह सौ चौवन में कावसजी नाना भाई डावर और उनके सहयोगियों ने की थी। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ चौवन में हुई थी। किसने किया था? कावसजी नाना भाई डावर ने। सर विलियम फेयरवेयर ने इस कंपनी को डिजाइन किया और उत्पादन अठारह सौ छप्पन में शुरू किया गया। ठीक है, उत्पादन कब शुरू हुआ इसमें? तो अठारह सौ छप्पन से। नेक्स्ट, वर्ष 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालिका परिषद के उपसभापति थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालिका परिषद के उपसभापति कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Jawaharlal Nehru. Option A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
2 सितंबर 1946 को भारत की अंतरिम सरकार का गठन किया गया था। वायसराय को उसके कार्यकारी परिषद का पदेन अध्यक्ष, ध्यान रखिएगा वायसराय जो था वो कार्यकारी परिषद का अध्यक्ष था तथा परिषद के उपाध्यक्ष या उपसभापति के रूप में जवाहरलाल नेहरू को नियुक्त किया गया था। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। उस समय जो है वायसराय कौन था? तो वेवेल था। देखिए आपका अंतरिम सरकार की बात करें तो पंडित जवाहरलाल नेहरू कार्यकारी परिषद के उपाध्यक्ष थे और इनके पास विदेश विभाग, राष्ट्रमंडल से संबंधित मामले थे। सरदार पटेल की बात करें तो गृह सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय था इनके पास। बलदेव सिंह रक्षा, डॉक्टर जॉन आपका उद्योग व आपूर्ति, सी राजगोपालाचारी थी आपका इनके पास शिक्षा विभाग था। सी एच भाभा कार्य खनन एवं शक्ति, doctor Rajendra Prasad most important ये पूछा गया आपके एग्जाम में, तो इनके पास कौन सा विभाग था? तो खाद्य एवं कृषि विभाग था। अरुणा आसफ अली तो रेलवे, जगजीवन राम क्या थे? श्रम मंत्री थे। लियाकत अली आपका वित्त विभाग था इनके पास। टी टी चुंद चुंदरीगर इनके पास वाणिज्य था। अब्दुल रब नश्तर के पास संचार और अली खान के पास स्वास्थ्य और जोगेंद्र नाथ मंडल के पास विधि विभाग था। ये सब भी आप लोग ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम में इससे प्रश्न बना है। सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जगजीवन राम, सरदार वल्लभ भाई पटेल और पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं। इनका नाम आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा और इनके पास कौन सा विभाग था। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं। भारत की प्राचीन कला परंपराओं को पुनर्जीवित करने के लिए Indian society of oriental art की स्थापना किसने की? भारत की प्राचीन कला परंपराओं को पुनर्जीवित करने के लिए Indian Indian society of oriental art की स्थापना किसने किया था? तो ऑप्शन सी अवनींद्र नाथ टैगोर ने। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Indian society of oriental art की स्थापना 1907 में अवनींद्र नाथ टैगोर ने कलकत्ता में की थी। इसकी स्थापना कहाँ पे हुई थी? तो कलकत्ता में। कब? 1907 में। इन्होंने स्वदेशी आंदोलन के दौरान भारत माता की पेंटिंग बनाई थी। आपके एग्जाम में पूछा गया था टीआरई 3 में, ये इंपॉर्टेंट है कि भारत माता की पेंटिंग किसने बनाई थी, तो अवनींद्र नाथ टैगोर ने बनाया था स्वदेशी आंदोलन के दौरान। बात करें हम स्वदेशी आंदोलन की, तो स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो बंगाल विभाजन के विरोध में इसकी शुरुआत 7 अगस्त 1905 को हुई थी। इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। बंगाल में ब्रिटेन की वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव सर्वप्रथम किसने दिया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बंगाल में ब्रिटेन की वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव सर्वप्रथम किसने दिया था? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्वदेशी आंदोलन के दौरान कृष्ण कुमार मित्र ने। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
ब्रिटिश वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव सबसे पहले कृष्ण कुमार मित्र ने दिया था। सर्वप्रथम कृष्ण कुमार मित्र की साप्ताहिक पत्रिका संजीवनी के 13 जुलाई 1905 के अंक में सुझाया गया था, यानी बहिष्कार की बात कही गई थी संजीवनी में। तथा 7 अगस्त 1905 को कोलकाता टाउन हॉल में होने वाली बैठक में पर्याप्त संकोच के साथ सुरेंद्र नाथ बनर्जी जैसे नेताओं ने इसे स्वीकार किया था। ठीक है, 7 अगस्त 1905 को ही आपका स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट, महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका में किस अखबार की शुरुआत की थी? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका में किस अखबार की शुरुआत किया था इन्होंने वहां पे? तो इंडियन ओपिनियन। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंडियन ओपिनियन की शुरुआत दक्षिण अफ्रीका में। देखिए अठारह सौ चौरानवे में गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में नटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना की। ये भी इंपॉर्टेंट है। नटाल कांग्रेस की स्थापना किसने किया था? गांधी जी ने किया था। कहाँ पे? दक्षिण अफ्रीका में किया था। कब किया था? तो अठारह सौ चौरानवे में। तथा उन्होंने इंडियन ओपिनियन नामक अखबार निकाला। इसके माध्यम से उन्होंने नस्ली भेदभाव से लड़ने और दक्षिण अफ्रीका में भारतीय प्रवासी समुदाय के नागरिक अधिकार प्राप्त करने हेतु संघर्ष किया। यह पत्रिका गुजराती, हिंदी, तमिल और अंग्रेजी में प्रकाशित होती थी। ये भी ध्यान रखिएगा, पूछा गया प्रश्न है किस भाषा में प्रकाशित होती थी ये? तो गुजराती, हिंदी, तमिल और अंग्रेजी भाषा में। Mansukh Lal Hiralal Nazar, most important point है ये। मनसुख लाल हीरालाल नजर इंडियन ओपिनियन के पहले संपादक थे। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, मैंने पढ़ाया भी है इसको, इंपॉर्टेंट है ये। इसके पहले संपादक कौन थे? तो मनसुख लाल हीरालाल नजर इसके पहले संपादक थे। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने 1920 के नागपुर के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव को प्रस्तावित किया था? देखिए कितना इंपॉर्टेंट है, इसमें भी अध्यक्षता नहीं पूछ रहा है, पूछ रहा है कि असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव को किसने प्रस्तावित किया था इसमें। तो ऑप्शन ए सी आर दास ने, यानी चितरंजन दास। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं इसके बारे में। सितंबर 1920 में कोलकाता में विशेष अधिवेशन में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव रखा था। ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए जो आपका 1920 का जो विशेष अधिवेशन हुआ था इसकी अध्यक्षता किसने की थी। इस प्रस्ताव के विभिन्न मुद्दों पर कुछ युवा नेताओं सी आर दास, मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय आदि ने इसका विरोध किया, परंतु नागपुर अधिवेशन जो 1920 में हुआ था में सी आर दास ने स्वयं इस प्रस्ताव को प्रस्तावित किया था। यानी असहयोग आंदोलन को, आंदोलन के प्रस्ताव को किसने प्रस्तावित किया था? तो सी आर दास ने प्रस्तावित किया था। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान रखिएगा। अच्छा, ये जो नागपुर का अधिवेशन हुआ था कब हुआ था? 1920 में हुआ था। और इसकी अध्यक्षता किसने किया था? तो सी विजय राघवाचारी ने इसकी अध्यक्षता की थी। और इसी अधिवेशन में जो है आपका असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव को पारित किया गया था। कई सारे प्रश्न यहाँ से बनते हैं तो उसको ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। स्वतंत्रता आंदोलन के क्रांतिकारी आतंकवादियों का पहला महत्वपूर्ण साहसिक कार्य बर्रा डकैती का स्थान था। बर्रा डकैती कहाँ पे हुई थी? तो ये आपका हुआ था पूर्वी बंगाल में। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, पूर्वी बंगाल में। धन की व्यवस्था करने के लिए 1908 में पूर्वी बंगाल में बर्रा डकैती कांड को पुलिन बिहारी दास ने अंजाम दिया था। किसने दिया था? तो पुलिन बिहारी। इन्होंने भारत की स्वतंत्रता के लिए ढाका अनुशीलन समिति नामक क्रांतिकारी संगठन की स्थापना भी की थी। ढाका अनुशीलन समिति की स्थापना किसने किया था? तो पुलिन बिहारी दास ने किया था। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने गांधी जी के आंदोलनों को राजनैतिक फिरौती कहा था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। किसने जो है गांधी जी के आंदोलनों को राजनैतिक फिरौती कहा था? देखिए कथन से बीपीएससी प्रश्न पूछता है तो इंपॉर्टेंट है आपके लिए कथन, ठीक है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, लॉर्ड लिनलिथगो ने कहा था। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लॉर्ड लिनलिथगो की बात करें और इसी के समय में जो है भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था, ठीक है। पूछा जाता है कि भारत छोड़ो आंदोलन के समय भारत का वासराय कौन था? तो लॉर्ड लिनलिथगो था। ये पॉइंट भी आप लोग ध्यान रखिएगा। और इसी ने जो है अगस्त प्रस्ताव भी लाया था 1940 में, मैंने पढ़ाया भी है उसके बारे में, ठीक है। ये सारे पॉइंट आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? इंपॉर्टेंट है। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय यानी बीएचयू की स्थापना किसने किया था? तो मदन मोहन मालवीय ने किया था। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कब किया था? इसकी स्थापना 1916 में हुई थी, ठीक है, 1916 में। नेक्स्ट, जमशेदपुर लेबर एसोसिएशन की स्थापना 1920 में किसने की थी? बीपीएससी के द्वारा पूछा गया प्रश्न है ये। जमशेदपुर लेबर एसोसिएशन की स्थापना 1920 में किसने किया था? तो एस एन हल्दर ने। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। 1920 में इसकी स्थापना हुई थी। The Tata iron and steel company में हुई पहली हड़ताल के दौरान मार्च 1920 को बैरिस्टर सुरेंद्रनाथ हल्दर ने जमशेदपुर लेबर एसोसिएशन के रूप में इस संगठन की स्थापना की थी। नेक्स्ट, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बकरी का टापू में अखिल भारतीय आजाद दस्ता का गठन किसने किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके लिए। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बकरी का टापू में अखिल भारतीय आजाद दस्ता का गठन किसने किया था? तो ऑप्शन हो जाएगा ए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जयप्रकाश नारायण ने। भारत छोड़ो आंदोलन की बात करें तो इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो 8 अगस्त 8 अगस्त 1942 को इसकी शुरुआत हुई थी। ठीक है, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयप्रकाश नारायण ने नेपाल की तराई के बकरी का टापू में अखिल भारतीय आजाद दस्ता का गठन किया था। आजाद दस्ता का गठन विशेष रूप से सरकार के विरुद्ध तोड़फोड़ की कार्रवाइयों के लिए किया गया था ताकि युद्ध कार्यों में सरकार को बाधा पहुंचे। पूछा जाता है प्रश्न कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयप्रकाश नारायण को किस जेल में रखा गया था? तो हजारीबाग जेल में इन्हें रखा गया था। ठीक है, हजारीबाग जेल में रखा गया था और ये जो है यहाँ से फरार हो गए थे दिवाली के दिन। और जो है यहाँ से फरार होने के बाद किसकी स्थापना की थी? तो आज़ाद दस्ता की स्थापना की थी। ठीक, मई 1945 में ब्रिटिश सरकार के दबाव में नेपाल की सरकार ने जयप्रकाश नारायण को गिरफ्तार कर लिया। उनके साथ गिरफ्तार व्यक्तियों में राम मनोहर लोहिया, श्याम नंदन सिंह, वैद्यनाथ झा तथा कार्तिक प्रसाद सिंह भी थे। इसको भी ध्यान रखिएगा आप लोग। ठीक, नेक्स्ट, 1939 में सुभाष चंद्र बोस के इस्तीफे देने इस्तीफा देने के बाद के तुरंत बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? इंपॉर्टेंट है, कई बार बता चुका हूं इसके बारे में। उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस के इस्तीफा देने के, के तुरंत बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता किसने की थी? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, doctor Rajendra Prasad. Option A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं, सुभाष चंद्र बोस को 1938 में गांधी जी के पसंद, पसंदीदा उम्मीदवार पट्टाभि सीतारमैया के खिलाफ अध्यक्ष चुना गया था। उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस के इस्तीफा देने के तुरंत बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। बोस ने उन्नीस सौ उनतालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के भीतर अखिल भारतीय फॉरवर्ड ब्लॉक एक हिस्से का गठन किया था। देखिए 1938 जो आपका कहाँ पे हुआ था अधिवेशन, हरपुरा अधिवेशन, इसकी अध्यक्षता किसने किया था? तो इसकी अध्यक्षता जो है सुभाष चंद्र बोस ने की थी। फिर दोबारा उन्नीस सौ उनतालीस त्रिपुरा अधिवेशन जो होता त्रिपुरी अधिवेशन, इसमें भी अध्यक्ष कौन बना? सुभाष चंद्र बोस बने थे। लेकिन गांधी जी के साथ विवाद होने के कारण इन्होंने उन्नीस सौ उनतालीस में इस्तीफा दे दिया था। और इस्तीफा देने के बाद जो है किसकी स्थापना की थी? तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। और इस्तीफा देने के बाद जो है कांग्रेस की अध्यक्षता किसने किया था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने किया था। ठीक है, ये सारे पॉइंट आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन गरम दल का नेता नहीं था? पूछ रहा है कौन गरम दल का नेता नहीं था। मैंने बताया था लाल बाल पाल, ये गरम दल के नेता थे। तो ये बाल गंगाधर तिलक पाल भी और बिपिन चंद्र पाल भी, दोनों का नाम एक, एक ही ऑप्शन में दोनों सेम नाम है।
तो ध्यान रखिएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस पर पूछ रहा कौन नेता नहीं था, तो इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये सारे जो है गरम दल के नेता थे और इसमें पूछ रहा कौन नहीं थे, तो ध्यान रखिएगा अरविंद घोष, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल तथा लाला लाजपत राय, ये सब जो है किस दल के नेता थे? तो गरम दल के नेता थे ये। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं। 1913 में पटना में अनुशीलन समिति की एक शाखा की स्थापना किसने की? 1913 में पटना में अनुशीलन समिति की स्थापना किसने किया था? तो सचिंद्र नाथ सन्याल ने इसकी स्थापना की थी। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पटना में अनुशीलन समिति की स्थापना कई बार पूछा गया, तो ध्यान रखिएगा। इनकी आत्मकथा ध्यान रखिएगा, बंदी जीवन। बंदी जीवन किसकी आत्मकथा है? तो सचिंद्र नाथ सन्याल की आत्मकथा है। ठीक है दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट भी करें। आप लोग लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, कमेंट करते हैं, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है, जिससे हम आप लोगों के लिए वीडियो को ला पाते हैं। तो आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी और कोई सुझाव हो तो वो भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, अनहैप्पी इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन है? अनहैप्पी इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो लाला लाजपत राय। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बीस का करेक्ट आंसर है। लाला लाजपत राय की पुस्तक है अनहैप्पी इंडिया और इन्हें जो है पंजाब केसरी के नाम से भी जाना जाता है। सभी को पता होगा, पंजाब केसरी के नाम से लाला लाजपत राय को जाना जाता है। देखिए, इनके अगर हम बात करें अन्य पुस्तकों की, the story of my deportation, Arya Samaj, the United State of America, a Hindu's impression, unhappy India, England debt to India, ये सभी लाला लाजपत राय की पुस्तकें हैं, इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, द कॉमरेड डैश द्वारा स्थापित एक अंग्रेजी भाषा का समाचार पत्र था। द कॉमरेड, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मौलाना मोहम्मद अली द्वारा स्थापित या अंग्रेजी भाषा का समाचार पत्र था द कॉमरेड. ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म मुख्यतः था। पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म क्या था? तो प्रकृति पूजा व यज्ञ। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रकृति पूजा या यज्ञ था। ऋग्वेद में आर्य शब्द का 33 बार उल्लेख हुआ है, इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कौन सा जो है मंडल सोम देवता को समर्पित है? तो नौवां मंडल, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं इसके बारे में, इंपॉर्टेंट है। ऋग्वेद जो है आपका सबसे पुराना वेद है, ठीक है। वेद कितने हैं? तो चार है। सबसे पुराना कौन सा है? तो ऋग्वेद है। ऋग्वेद में ध्यान रखिएगा दस मंडल है, एक हजार अट्ठाईस सूक्त है, दस हजार पाँच सौ अस्सी ऋचाएं हैं। ये पूछा गया आपके एग्जाम में, टीजीटी में शायद पूछा गया था, ठीक है, टू में शायद पूछा गया था, टीआरई टू में, इंपॉर्टेंट है, ठीक। ऋग्वेद का जो पहला एवं पहला मंडल और दसवां मंडल ये सबसे अंत में जोड़ा गया था। ऋग्वेद में तीसरे ऋग्वेद के तीसरे मंडल में सूर्य देवता सविता को समर्पित गायत्री मंत्र का उल्लेख है। तीसरे मंडल में किस, तीसरे मंडल में क्या है? तो गायत्री मंत्र है। ये पॉइंट ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट है। नौवें मंडल में आपका सोम देवता का उल्लेख किया गया है और दसवें मंडल में चार वर्णों की संकल्पना का आधार है। ठीक है, दसवां मंडल आपका चार वर्णों की संकल्पना का आधार है, तो तीनों ध्यान रखिएगा। तीसरे मंडल में आपका सूर्य देवता को समर्पित यानी सविता को समर्पित गायत्री मंत्र का उल्लेख है, नौवें में आपका सोम देवता और दसवें में आपका जो है दस जो आपका चार वर्ण है उसका उल्लेख है। नेक्स्ट, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? इंपॉर्टेंट है। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ पे हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कुंडग्राम में हुआ था। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, वर्धमान महावीर का जन्म बिहार में वैशाली के पास कुंडग्राम में 599 ईसा पूर्व में हुआ था। ध्यान रखिएगा, यहाँ पे देखिए वैशाली भी दिया है, लेकिन यहाँ पे जगह का नाम भी दिया है, इसलिए जो है बी लगाएंगे इसको। ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट होगा। इसलिए वर्धमान महावीर स्वामी का जन्म बिहार में वैशाली के पास कुंडग्राम में 599 ईसा पूर्व में हुआ था। इनके पिता का नाम क्या था? तो सिद्धार्थ इनका पिता का नाम था। इनके पिता सिद्धार्थ क्षत्रियों के ज्ञात्रिक कबीले के मुखिया थे। इनकी माता का नाम क्या था? तो त्रिशला, जो लिच्छवी गणराज्य की प्रमुख चेटक की बहन थी। बिहार के पावापुरी यानी राजगीर में 527 ईसा पूर्व में इनका निधन हो गया था, ये भी ध्यान रखिएगा। महावीर स्वामी जैन धर्म के क्या थे? 24वें तीर्थंकर थे और इनका प्रतीक क्या था? तो सिंह जो है इनका प्रतीक था, ये सभी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, वैशाली दुनिया का पहला गणराज्य निम्न में से किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो वैशाली दुनिया का पहला गणराज्य निम्न में से किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, लिच्छवियों के द्वारा इस, इसकी स्थापना की गई थी। दुनिया का पहला गणराज्य वैशाली की स्थापना लिच्छवी वंश ने की थी, ये भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, अगला, कांचीपुरम में कैलाश मंदिर का निर्माण डैश द्वारा किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिए। यहाँ पे कांचीपुरम के कैलाश मंदिर की बात कर रहा है। कांचीपुरम में कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो नरसिंह वर्मन द्वितीय ने। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, कांचीपुरम में कैलाश मंदिर का निर्माण पल्लव वंश के नरसिंह वर्मन द्वितीय ने कराया था। वंश भी ध्यान रखिए, कभी कभी जो है नाम नहीं देता, वंश दे देता है कि किसमें की स्थापना हुई थी। ध्यान तो पल्लव वंश में इसकी स्थापना हुई थी।
नरसिंह द्वितीय को राजसिम्हा, सिम्हा के नाम से भी जाना जाता है। नरसिंह द्वितीय ने महाबलीपुरम में सौर मंदिर का निर्माण भी करवाया था। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, सौर मंदिर का निर्माण ये भी नरसिंह वर्मन द्वितीय ने करवाया था। राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने एलोरा में कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था। देखिए ये तो आपका कांचीपुरम में कैलाश मंदिर है, अगर पूछा जाए कि एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था, तो कृष्ण प्रथम ने करवाया था। चोल वंश के राजराज प्रथम ने तंजौर में बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था। ये पॉइंट भी आप ध्यान रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों पॉइंट। ठीक है, बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण चोल वंश के राजा राजराज प्रथम ने करवाया था। नेक्स्ट, मनसबदारी प्रणाली की शुरुआत किसने की? मनसबदारी प्रणाली तो अकबर ने। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसके शासनकाल में डायमेक डायमेकस भारत आया था? किसके शासनकाल में डायमेकस भारत आया था? तो हो जाएगा इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिंदुसार के समय में डायमेकस आया था। बिंदुसार के काल में डायमेकस भारत आया था। जो डायमेकस था ये सीरियन किंग एंटियोकस प्रथम का राजदूत था। ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। डायमेकस ने मेगस्थनीज का स्थान लिया था। मेगस्थनीज किसके समय में आया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के समय में आया था। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य के समय में आया था। और डायमेकस किसके समय में आया था? तो आपका बिंदुसार के समय में आया था। ठीक है, मेगस्थनीज की अगर हम पुस्तक की बात करें तो इंडिका। अगला है, निम्नलिखित में से किसकी तुलना माकियावेली के प्रिंस से की जाती है? इंपॉर्टेंट है, किसकी तुलना माकियावेली के प्रिंस से की जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कौटिल्य का अर्थशास्त्र। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौटिल्य को भारतीय माकियावेली भी कहा जाता था। माकियावेली एक इतालवी राजनयिक, दार्शनिक, राजनीतिज्ञ, इतिहासकार और लेखक थे। उन्हें आधुनिक राजनीतिक दर्शन और राजनीतिक विज्ञान का जनक कहा जाता है। 1513 में लिखी गई माकियावेली की प्रसिद्ध पुस्तक द प्रिंस थी। ठीक है, द प्रिंस किसकी पुस्तक है? तो आपका माकियावेली की पुस्तक है। अब भारत का माकियावेली किसे कहा जाता है? तो कौटिल्य को कहा जाता है। ठीक है, अगला है, कौन सही सुमेलित नहीं है? पूछ रहा कौन सा सही सुमेलित नहीं है। पुस्तक दिया है और लेखक दिया है। दस कुमार चरित दांडी की रचना है, बिल्कुल सही है। मृच्छकटिकम शूद्रक की, ये भी सही है। प्रगा, प्रयाग प्रशस्ति ये गलत है। प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने किया था? मैंने बताया था हरिषेण ने किया था। ठीक है, हरिषेण ये समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था। और किरातार्जुनीयम भारवी ये सही है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, फूलों और बीजों को विभिन्न प्रकार के आकर्षक रंग प्रदान करता है। फूलों और बीजों को जो रंग प्रदान करता है कौन करता है? तो क्रोमोप्लास्ट करता है। ठीक है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी।
क्रोमोप्लास्ट कैरोटिनाइड युक्त प्लास्टिड होते हैं। कैरोटिनाइड वर्णक विभिन्न रंगों के लिए जिम्मेदार होते हैं, जैसे फलों, फूलों, पुरानी पत्तियों, जड़ों आदि को पीला, नारंगी और लाल रंग प्रदान करते हैं। पकने के दौरान क्लोरोप्लास्ट का क्रोमोप्लास्ट में रूपांतरण एक उत्कृष्ट उदाहरण है। इसको ध्यान रखिएगा आप लोग, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया किसमें अनुपस्थित होता है? माइटोकॉन्ड्रिया किसमें अनुपस्थित होता है? तो जीवाणु में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। माइटोकॉन्ड्रिया की बात करें, इसे कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है, ठीक है, कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को। नेक्स्ट, विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक है। देखिए मात्रक से प्रश्न बनता है आपके एग्जाम में। विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक पूछ रहा है तो ओ मीटर होता है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पूछा गया प्रश्न है ये। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सही मिलान नहीं है? कौन सा सही मिलान नहीं है? वोल्टता वोल्ट, प्रतिरोध ओम सही है, ये भी सही है। वोल्टता जो है वोल्ट में, प्रतिरोध आपका ओम में, धारिता डायन ये गलत है। देखिए जो धारिता होता है इसका मात्रक क्या होता है? तो धारिता का एसआई मात्रक कूलाम वोल्ट होता है, जिसे फैरेड कहते हैं, ठीक है। और जो है डायन जो होता है ये बल का मात्रक होता है, डायन जो है बल की इकाई है। तो ये आपका क्या हो जाएगा? गलत, इसमें सही नहीं पूछा है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यही सही नहीं है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी धातु हथेली पर रखने से पिघलेगी? कौन सी धातु कह रहा है कि हथेली पर रखने पर पिघलेगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option C gallium. Option C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गैलियम वह धातु है जो आसानी से हथेली पर पिघल जाती है, क्योंकि इसका गलनांक उनतीस दशमलव सात छः डिग्री सेल्सियस होता है और जो मानव का शरीर का तापमान होता है कितना होता है? तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। इसलिए जो है क्या होता है, ये हाथ पर रखने पर पिघल जाता है। गैलियम की बात करें तो इसकी परमाणु संख्या कितनी है? इकतीस है और आवर्त सारणी में समूह तेरह का यह तत्व है। अगला है, जिंक के साथ तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया होने पर कौन सी गैस उत्पन्न होती? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जिंक के साथ तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया होने पर कौन सी गैस उत्पन्न होती है? एनसीईआरटी से मैंने लिया है इसको, इंपॉर्टेंट है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A hydrogen. Option A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। धात धातुएं तनु अम्लों के साथ अभिक्रिया करके लवण और हाइड्रोजन गैस बनाती हैं। ध्यान रखिए, जो धातुएं होती हैं ये तनु अम्लों के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाती हैं? तो लवण बनाती हैं और हाइड्रोजन गैस बनाती हैं।
जिंक धातु तनु HCl के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाता है? देखिए यहाँ पे ये आपका Zn हो गया यानी जिंक हो गया, और ये जो है आपका HCl से अभिक्रिया करके क्या बना रहा है, तो ZnCl2 और एस, एस टू यानी हाइड्रोजन गैस यहाँ पे निकल रही है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, अभिक्रिया ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक दहन अभिक्रिया है? करा कौन सा जो है दहन अभिक्रिया है, तो दहन इसमें आपका पेट्रोल का जलना, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाए। इसके बारे में समझते हैं दहन अभिक्रिया के बारे में। देखिए दहन ऐसी प्रक्रिया है जिसमें पदार्थ जल और ऊष्मा निर, निर्मित करने के लिए ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करते हैं। जो दहन प्रक्रिया है क्या होती है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है, यानी जो है इसमें क्या ऊष्मा निकलती है। प्रक्रिया को ऑक्सीजन की उपस्थिति की आवश्यकता होती है, जिसके बिना दहन क्या हो जाता है आपका, रुक जाता है। दहन के दौरान जलने वाले पदार्थों को ईंधन के रूप में जाना जाता है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। दहन के दौरान जलने वाले पदार्थों को किस रूप में जा, जाना जाता है, तो ईंधन के रूप में जाना जाता है। पेट्रोलियम क्या है हमारा, ईंधन है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, साग सब्जियों को विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस अभिक्रिया का उदाहरण है? साग सब्जियों को विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस अभिक्रिया का उदाहरण है? ऊष्माशोषी, ऊष्माक्षेपी, प्रतिस्थापन। तो ध्यान रखिएगा ऊष्माक्षेपी, यानी इस, इसमें क्या होता है, ऊष्मा निकलती है, तो ऑप्शन बी। साग सब्जियों को विघटित होकर कंपोस्ट बनना ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया का उदाहरण है। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया की बात करें तो वह अभिक्रिया होती है जो अभिक्रियाओं में उत्पाद के साथ ऊष्मा का भी उत्सर्जन होता है। इसमें क्या होता है, उत्पाद के साथ ऊष्मा भी बाहर निकलती है, उन्हें ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। जैसे हम बात करें श्वसन, श्वसन, श्वसन कैसी अभिक्रिया है, तो श्वसन से जो हमें ऊर्जा मिलती है, तो ये आपका हो जाएगा श्वसन, ये भी आपका क्या है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा उत्पाद लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर प्राप्त होता है? कौन सा उत्पाद लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर प्राप्त होता है? तो ऑक्सीजन, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए PbNO3 का होल ट्वाइस, ये क्या आपका लेड नाइट्रेट का सूत्र है। लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर लेड ऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन में विघटित हो जाता है। ये ध्यान रखिएगा, ये आपका क्या है, लेड नाइट्रेट है, और इसका विघटन किसमें हो रहा है, तो लेड ऑक्साइड में, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड में और किसमें, ऑक्सीजन में। ठीक है, और ये जो है अपघटन अपक्रिया है, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट है, नेत्र लेंस की फोकस दूरी अधिक हो जाने से कौन सा दृष्टि दोष होता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेत्र लेंस की फोकस दूरी अधिक हो जाने पर कौन सा दृष्टि दोष होता है? तो दूर दृष्टि दोष होता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, दूर दृष्टि दोष। इसमें क्या होता है? इसमें निकट की वस्तुएं नहीं दिखाई देती है। ठीक है, दूर दृष्टि दोष में क्या होता है? निकट की वस्तुएं नहीं दिखाई देती हैं। देखिए प्रतिबिंब कहाँ बनना चाहिए? तो रेटिना पर बनना चाहिए। ठीक है, यहाँ बनना चाहिए, लेकिन कहाँ बन रहा है? यहाँ पे बन रहा है। प्रतिबिंब जो है रेटिना के पीछे बनता है। ये किसमें होता है? तो दूर दृष्टि दोष में होता है और इसमें पास रखी वस्तु दिखाई नहीं देती है। अच्छा, इसके निवारण के लिए यानी इस दोष को दूर करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। उत्तल लेंस का यहाँ पे प्रयोग किया जाता है तो प्रतिबिंब कहाँ बनने लगता है? तो रेटिना पर बनने लगता है। ये पॉइंट आप ध्यान ध्यान रखिएगा। अगर हम ये बात करें निकट दृष्टि दोष की, तो निकट दृष्टि दोष में क्या होता है? इसमें दूर की वस्तुएं नहीं दिखाई देती हैं और इस दोष को दूर करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो अवतल का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, निकट के लिए अवतल और उत्तल किसके लिए? तो दूर के लिए। दोनों ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से क्या नर जनन तंत्र का भाग नहीं है? पूछ रहा है कौन सा जो है नर जनन तंत्र का भाग नहीं है? तो सीसन होता है, ग्रीवा नहीं होता है, शुक्राणु वाहिनी ये भी होता है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये आपका नर जनन तंत्र का भाग नहीं है, ऑप्शन बी। देखिए नर जनन तंत्र की बात करें तो आपका देखिए मूत्र नलिका, शुक्राणु, मूत्राशय, प्रोस्टेट ग्रंथि, सीसन, मूत्रमार्ग, शुक्रवाहक, वृषण कोश, वृषण, ये सब आपका क्या है? मानव नर जनन तंत्र है। ये हम मादा की बात करते हैं, मैंने बताया था अंडवाहिनी जिसे फिलोपियन ट्यूब ट्यूब कहा जाता है, अंडाशय हो गया, गर्भाशय हो गया, ग्रीवा हो गया, योनि। जो ग्रीवा होती है ये मादा जनन तंत्र का भाग होता है। ठीक है, ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, अपने लेंस की फोकस दूरी को बदल कर दूर या निकट की वस्तु को साफ साफ देख देख सकने के आंख के गुण को क्या कहते हैं? अपने लेंस की फोकस दूरी को बदलकर दूर या निकट की वस्तु को साफ साफ देख सकने के आंख के इस गुण को क्या कहते हैं? तो इसे समंजन क्षमता कहते हैं। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, इनमें से किस रोग हेतु एलिसा जांच कराना चाहिए? किस रोग के लिए जो है एलिसा जांच होता है? तो ध्यान रखिएगा एड्स के लिए। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी एड्स के लिए। एलिसा की बात करें, इसका फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनो सॉर्बेंट एसे, इसका क्या होता है फुल फॉर्म है, इसको भी ध्यान रखिएगा। कभी कभी पूछ लेता है कि एलिसा में ई क्या है, तो ई जो है आपका एंजाइम होता है, इसको ध्यान रखिएगा। एलिसा तकनीक शरीर में विशिष्ट एंटीजनों अथवा उनकी प्रतिक्रिया स्वरूप बने एंटीबॉडीज की पहचान पर आधारित है। इसका प्रयोग मुख्यतः एड्स रोग की जांच में किया जाता है, ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। एड्स जो है किससे होता है? तो एचआईवी नामक वायरस से होता है। ठीक है, नेक्स्ट है सुजाक यानी गोनोरिया, जो सुजाक होता है रोग है, किससे होता है? तो मैंने बताया था इसको, तो ये यौन संचारित रोग है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गोनोरिया जो होता है ये यौन संचारित रोग है। देखिए यौन संचारित रोग की बात करें तो हेपेटाइटिस बी ध्यान रखिएगा, एड्स, और कौन सा आपका हो जाएगा ह्यूमन पेपिलोमा वायरस और उपदंश जिसे सिफिलिस कहते हैं, ये सब क्या है आपका जो है यौन संचारित रोग है। नेक्स्ट है स्टील के गिलास की तुलना में चीनी मिट्टी के मग से गर्म चाय पीना आसान है क्योंकि, ये पूछा गया प्रश्न है, टी आर ई थ्री में पूछा गया था ये, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, चीनी मिट्टी जो है उष्मा का क्या होता है, कुचालक होता है, यानी मिट्टी का जो ये उष्मारोधी होता है, मिट्टी जो होता है ये उष्मा का रोधी होता है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसलिए जो है इसमें चाय पीना आसान होता है क्योंकि ये गर्म नहीं होता है, कुचालक होता है। अगला है निम्नलिखित में से किस धातु की मिश्र धातु का उपयोग हवाई जहाज और ऑटोमोबाइल इंजन बनाने के लिए किया जाता है? करा किस मिश्र धातु का उपयोग हवाई जहाज और ऑटोमोबाइल इंजन बनाने में किया जाता है? तो एल्युमिनियम का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन बी, एल्युमिनियम सबसे अधिक प्रयोग की जाने वाली अलौह धातु है। यह धातु तांबे और लोहे की तुलना में हल्की होती है, इसलिए इसका प्रयोग हवाई जहाज एवं रेल डिब्बों के पुर्जे बनाने में किए जाते हैं। इसके अतिरिक्त एल्युमिनियम का प्रयोग कहाँ पे होता है? तरल पदार्थों के डिब्बों में, दरवाजे, खिड़कियाँ, तार, बर्तन, पेंट आदि के निर्माण में भी इसका प्रयोग किया जाता है। अगला है मिनामाता महामारी जिसके कारण 1965 में जापान में अनेक लोग मरे थे, पानी में इसके प्रदूषण के कारण थे। तो किसके कारण होता है ये? तो पारा यानी पारा की वजह से होता है ये मीनामाता रोग। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए पारा, मीनामाता रोग, कैडमियम की वजह से तो इटाई इटाई रोग होता है, नाइट्रेट की वजह से blue baby syndrome most important है, आर्सेनिक की वजह से तो ब्लैक फुट रोग होता है आर्सेनिक की वजह से, ये सब भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है रोगियों के दांत देखने में दंत चिकित्सकों द्वारा प्रयुक्त दर्पण होता है। रोगियों के दांत देखने में जो दांत के डॉक्टर होते हैं किसका प्रयोग करते हैं, किस दर्पण का? तो अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा नाई भी अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। और इसका प्रयोग कहाँ पे होता है? तो जो गाड़ियों का हेडलाइट होता है, हेडलाइट में भी इसका प्रयोग किया जाता है, ये पॉइंट भी ध्यान रखिएगा। अगर हम बात करते हैं जो साइड मिरर होता है, गाड़ी में जो साइड मिरर होता है, साइड मिरर में किसका प्रयोग किया जाता है? तो उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, इसमें उत्तल दर्पण, ये भी ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट है, किसके द्वारा जल के प्रदूषक को साफ करने में बायो फिल्टर के रूप में पाइला ग्लोबोसा प्रयुक्त किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C cadmium. Option C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और कैडमियम की वजह से कौन सा रोग होता है? तो इटाई इटाई रोग होता है। नेक्स्ट है, फ्लाई ऐश वातावरणीय प्रदूषक है जो इसके द्वारा उत्पन्न होता है। ये पूछा गया प्रश्न है। फ्लाई ऐश क्या है? ये प्रदूषक है, किसके द्वारा उत्पन्न होता है ये? तो थर्मल पावर प्लांट के द्वारा यह उत्पन्न होता है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। थर्मल यानी ताप विद्युत संयंत्र में ये कोयले को जलाने से यह उत्पन्न होता है फ्लाई ऐश। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, पूछा गया है। अगला है, ब्राउन एयर शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? ब्राउन एयर शब्द का प्रयोग किसके लिए? तो प्रकाश रासायनिक धुआं। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं इसके बारे में। देखिए, ब्राउन एयर शब्द का प्रयोग प्रकाश रासायनिक धुएं के लिए किया जाता है। अगर हम इसकी बात करें प्रकाश रासायनिक धुएं की, तो प्रकाश रासायनिक धुआं वायु प्रदूषकों और सूर्य के प्रकाश की क्रिया से उत्पन्न होता है। वायु प्रदूषक और सूर्य के प्रकाश की क्रिया से उत्पन्न होता है ये प्रकाश रासायनिक धुआं। इसके प्रमुख संघटक गैसों की बात करें तो हाइड्रोकार्बन, नाइट्रोजन ऑक्साइड और पैन है। फोटो केमिकल स्मॉग यानी प्रकाश रासायनिक धुआं प्रदूषकों का मिश्रण है जो तब बनता है जब नाइट्रोजन ऑक्साइड और वाष्पशील कार्बनिक यौगिक सूर्य के प्रकाश पर प्रतिक्रिया करते हैं, जिससे शहर के ऊपर भूरे रंग की धुंध बन जाती है। या गर्मियों में अधिक बार होता है क्योंकि उस समय हमारे पास सबसे अधिक धूप होती है। ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, यदि जल का प्रदूषण वर्तमान गति से होता रहा तो अंततः जल का प्रदूषण जैसे वर्तमान में हो रहा है, इस तरीके से जल प्रदूषण बढ़ रहा है, अगर इससे होता रहा तो अंत में क्या होगा? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। जल पादपों के लिए ऑक्सीजन के अणु अपर्याप्त हो जाएंगे, यानी जो है ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी जल में। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और क्या होंगे? जीव जंतु होंगे जो मर जाएंगे वहां पे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी हरित गृह गैस है नहीं है, पूछ रहा है कौन सी जो है ग्रीन हाउस गैस नहीं है। तो कार्बन डाइऑक्साइड मैंने बताया था तो ग्रीन हाउस है, मीथेन भी होता है, नाइट्रस ऑक्साइड भी होता है, तो इसमें नहीं पूछा है तो ऑप्शन ई इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सभी ग्रीन हाउस गैसें हैं, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, carbon dioxide, methane, nitrous oxide, chlorofluorocarbon, ये सब क्या होती हैं? तो हरित गैस होती हैं। नेक्स्ट है, नवीकरणीय संपूर्ण प्राकृतिक ऊर्जा संसाधन कौन सा है? नवीकरणीय ऊर्जा कौन सा है इसमें? तो इसमें बायोमास, ये क्या आपका नवीकरणीय है। ठीक है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी कोयला और पेट्रोलियम ये क्या है? अनवीकरणीय है।
अगला प्रश्न है, अपने ही वातावरण में एक जैव समुदाय जैसे तालाब, महासागर, वन, यहाँ तक कि एक जल जीवशाला भी को क्या कहा जाता है? तो इसे हम लोग क्या कहते हैं? जीवोम या बायोम कहते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, मानव गतिविधियों से परिवर्तित पर्यावरण कहलाता है। मानव गतिविधियों से परिवर्तित पर्यावरण क्या कहलाता है? उसे एंथ्रोपोजेनिक पर्यावरण कहते हैं। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अधोलिखित में भौतिक पर्यावरण का तत्व नहीं है। करा कौन सा भौतिक पर्यावरण का तत्व नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बस्तियां। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन सामाजिक भूगोल का उपक्षेत्र नहीं है? सामाजिक भूगोल का उपक्षेत्र कौन सा नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सैन्य भूगोल। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये क्लास इलेवन से लिया है मैंने प्रश्न मानव भूगोल से। देखिए सामाजिक भूगोल की बात करते हैं, इसका उपक्षेत्र क्या होता है? व्यवहारवादी भूगोल, ठीक है, सामाजिक कल्याण का भूगोल, अवकाश का भूगोल, सांस्कृतिक भूगोल, लिंग भूगोल, ऐतिहासिक भूगोल, चिकित्सा भूगोल, ये आपका सामाजिक भूगोल के क्या है उपक्षेत्र है। वहीं हम बात करें सैन्य भूगोल किसका है, तो ये आपका राजनीतिक भूगोल का क्या आपका उपक्षेत्र है, ठीक है। निर्वाचन भूगोल, सैन्य भूगोल, ये किसका है? तो राजनीतिक भूगोल का है ये। नेक्स्ट है, मानव भूगोल क्रियाशील मानव और अस्थायी पृथ्वी के परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है। ये किसने कहा है? मानव भूगोल क्रियाशील मानव और अस्थायी पृथ्वी के परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है, ये किसने कहा है? तो एलन सी सैंपल ने कहा ये। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मानव भूगोल के बारे में। देखिए परिभाषा दिया है, मानव भूगोल मानव समाजों और धरातल के बीच संबंधों का संश्लेषित अध्ययन। ये किसने कहा था? तो रैटजेल ने कहा था ये। मानव भूगोल अस्थिर पृथ्वी और क्रियाशील मानव के बीच परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है, किसने कहा था? तो एलन सी सैंपल ने इसे कहा था। हमारी पृथ्वी को नियंत्रित करने वाले भौतिक नियमों तथा इस पर रहने वाले जीवों के मध्य संबंधों के अधिक संश्लेषित ज्ञान से उत्पन्न संकल्पना, ये किसने दिया था? तो ये आपका पॉल विडाल डी ला ब्लास ने। ये परिभाषा आए हैं मानव भूगोल के बारे में, तो इसको ध्यान रखिएगा आप लोग, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, उत्तर पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य है। उत्तर पूर्वी मानसून से वर्षा प्राप्त करने वाला कौन सा राज्य है? तमिलनाडु। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, नागार्जुन सागर बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी नदी पर स्थित है? नागार्जुन सागर ये आपका कस्ब नदी पर है, तो कृष्णा नदी पर है ये, कृष्णा नदी।
अगला, निम्नलिखित में से कौन सा शहर गंगा नदी के तट पर स्थित नहीं है? करा कौन सा शहर जो है गंगा नदी के तट पर स्थित नहीं है? तो कानपुर तो स्थित है, पटना भी स्थित है, वाराणसी भी स्थित है, तो नहीं पूछा है तो इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन ई। देखिए प्रमुख शहरों की बात करें तो कानपुर, इलाहाबाद, हरिद्वार, मिर्जापुर, भागलपुर, वाराणसी, कन्नौज, पटना गंगा नदी के किनारे स्थित कुछ शहर हैं, इनके नाम ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, इससे संबंधित प्रश्न बनते हैं आपके एग्जाम में। अगला, हैली धूमकेतु के रूप में ज्ञात धूमकेतु की कक्षा की औसत अवधि है। तो जो हैली धूमकेतु होता है ये लगभग छिहत्तर वर्षों में दिखाई देता है, ठीक है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, क्षुद्र ग्रह किनकी कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं? सभी को पता होगा, मैंने बताया है कई बार, क्षुद्र ग्रह किसके बीच पाए जाते हैं? तो मंगल और बृहस्पति के बीच पाए जाते हैं, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। म, आ, कौन से क्षुद्र ग्रह? देखिए आपका मरकरी है, वीनस है, अर्थ है, मार्स है। देखिए मार्स यानी मंगल और इसके और जुपिटर यानी बृहस्पति के बीच में आपका क्या है, ये आपका क्षुद्र ग्रह है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण किसी दिशा किसी दिए गए स्थान की कोणीय दूरी क्या कहलाती है? इंपॉर्टेंट है। देखिए कह रहा है कि भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण किसी दिए गए स्थान की कोणीय दूरी, ये आपका क्या है, भूमध्य रेखा है, ठीक है। ये आपका क्या है, आपका कोण बन, बन रहा है यहाँ पे इधर और इधर, तो ये आपका कोणीय दूरी है, ये आपका क्या है, अक्षांश कहलाता है। और यही दोनों अक्षांश को मिलाने वाली जो रेखा होती है उसे क्या कहते हैं, अक्षांश रेखा कहते हैं, ठीक है। ये क्या होता है, कोणीय दूरी होता है, और जो दोनों मिलाते हैं तो ये आपका क्या होता है, रेखा होता है, अक्षांश रेखा, इसी को अक्षांश रेखा कहते हैं। ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। अच्छा, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि जो है कितनी अक्षांश रेखाएं हैं। एग्जाम में पूछा गया था यह प्रश्न और मैंने बताया भी है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कितनी अक्षांश रेखाएं हैं, ठीक है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पृथ्वी के द्रव पदार्थों के घनीभूत हो जाने से बनी चट्टानों को कहते हैं। पृथ्वी के द्रव चट्टानों के घनीभूत हो जाने से बनी चट्टानों को क्या कहते हैं? इसे आग्नेय चट्टान कहते हैं। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसे प्राथमिक चट्टान भी कहा जाता है, ठीक है, प्राथमिक चट्टान भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन ईरान की सीमा को स्पर्श करता है? करेक्ट, कौन जो है ईरान की सीमा को स्पर्श करता है? तो कैस्पियन सागर करता है। देखिए कैस्पियन सागर, देखिए यहाँ पे कैस्पियन सागर है, पूछा जाता है ये कैस्पियन सागर से किस किस सीमा लगती है? तो तुर्कमेनिस्तान की लगती है, ईरान की लगती है, अजरबैजान की लगती है, रसिया की लगती है और कजाकिस्तान की लगती है, ठीक है, ये भी नाम ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट बढ़ते हैं। रेगिस्तान क्षेत्र में पर्वतों से घिरी बेसिन जिसमें चारों ओर से छोटी छोटी नदियां निकलती हैं या गिरती हैं, निम्न में से किस नाम से जानी जाती है? इंपॉर्टेंट है। रेगिस्तानी क्षेत्रों में पर्वतों से घिरी बेसिन जिसमें चारों ओर से छोटी छोटी नदियां गिरती हैं, निम्न में से किस नाम से जानी जाती हैं? तो उन्हें बालसन कहा जाता है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला बढ़ते हैं। सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य किस स्थान पर स्थित है? जो सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य है ये कहाँ पे है? तो ये हरियाणा गुरुग्राम में है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, गुरुग्राम। नेक्स्ट है, आरएल सिंह के वर्गीकरण स्कीम के अनुसार बिहार किस प्रकार के जलवायु प्रदेश में आता है? 2023 में BPSC में पूछा गया प्रश्न है ये। आरएल सिंह के वर्गीकरण स्कीम के अनुसार बिहार किस जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आता है? तो उपार्द्र संक्रमणकालीन जलवायु क्षेत्र के अंतर्गत, Option B. Doctor RL Singh के 1971 में डॉक्टर आरएल सिंह ने 1971 में भारत का अपना जलवायु विभाजन प्रस्तुत किया। उन्होंने सबसे गर्म और सबसे ठंडे महीनों की तापमान स्थितियों और औसत वार्षिक वर्षा के आधार पर देश को 10 जलवायु प्रभागों में विभाजित किया। इस वर्गीकरण के अनुसार बिहार राज्य उपार्द्र संक्रमणकालीन डिवीजन में आता है। ये ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है एग्जाम में। अगला, सामान्यतः एक वर्ष में लोकसभा के कितने सत्र आयोजित किए जाते हैं? करा है कि समानता एक वर्ष में लोकसभा के कितने सत्र आयोजित किए जाते हैं? तो समानता तीन सत्र। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए समान रूप से तीन सत्र कौन कौन से? एक तो होता आपका बजट सत्र, एक होता मानसून सत्र, एक होता आपका शीतकालीन सत्र। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। संसद के दोनों सत्रों के मध्य अधिकतम छह माह से ज्यादा का अंतराल नहीं होना चाहिए। ये ध्यान रखिएगा, संसद के दोनों यानी दो सत्र के मध्य जो है छह माह से ज्यादा का अंतराल नहीं होना चाहिए। अर्थात संसद सत्र का आयोजन कम से कम वर्ष में जो है दो बार किया जाना चाहिए। देखिए अगर पूछा जाए कि जो है संसद का सत्र कितनी बार आयोजित किया जाना चाहिए, कम से कम, तो कम से कम दो बार। और समानता कितनी बार होता है, तो तीन बार होता है। और जो है अंतराल कितना होना चाहिए, तो छः महीने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट, एक धन विधेयक केवल डैश में पेश किया जा सकता है। जो धन विधेयक होता है कहाँ पेश किया जा सकता है, मैंने बताया था इसको, केवल जो है इसे लोकसभा में पेश किया जा सकता है। जो धन विधेयक होता है इसे केवल लोकसभा में पेश कर सकते हैं। ठीक है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, केवल लोकसभा में। अच्छा, कोई विधेयक धन विधेयक होगा कि नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है वो इसका निर्णय करता है। ठीक है, लोकसभा का अध्यक्ष। और ध्यान रखिएगा जो ये धन विधेयक होता है ये राष्ट्रपति की अनुमति पर जो है लोकसभा में पेश किया जा सकता है। ठीक है, इसमें जो है राष्ट्रपति की अनुमति ली जाती है, उसके बाद पेश किया जाता है लोकसभा में। और कोई विधेयक धन विधेयक होगा कि नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है वो करता है। ठीक है, ये पॉइंट आप लोग ध्यान रखिएगा। और एक पॉइंट और ध्यान रखिएगा, इसमें इसमें जो है संयुक्त बैठक नहीं बुलाई जा सकती है। ठीक है, जो धन विधेयक होता है इसमें संयुक्त बैठक नहीं बुलाया जा सकता है। और धन विधेयक की परिभाषा किस आर्टिकल में है? तो आर्टिकल 110 में इसकी परिभाषा है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो मैंने बताया था कि आर्टिकल 40 में आपका पंचायत की बात कही गई है, ग्राम पंचायत की। और आर्टिकल 40 किसका भाग है? तो नीति निर्देशक तत्वों का यह भाग है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए डीपीएसपी की बात करते हैं, यानी नीति निर्देशक निर्देशक तत्वों की, तो ये कहाँ से लिया गया है? तो आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। ठीक है, आयरलैंड से लिया गया है। संविधान किस भाग में? तो भाग चार में है। आर्टिकल की बात करें तो छत्तीस से लेकर इक्यावन में इसका उल्लेख किया गया है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, अच्छा पंचायती राज की बात करते हैं तो पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा का प्रदान किया गया था, तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा इसे संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में नौवीं अनुसूची किस संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़ी गई? नौवीं अनुसूची किस संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था? तो पहले संशोधन के द्वारा इसे जोड़ा गया था। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, नौवीं अनुसूची को जो है पहले संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा इसे जोड़ा गया था। ठीक है, भूमि सुधार से संबंधित है ये। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी। अगला, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? इंपॉर्टेंट है, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है वो करता है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। संयुक्त बैठक का प्रावधान किसमें है? तो आर्टिकल 108 में इसका प्रावधान किया गया है। अच्छा, संयुक्त बैठक बुलाता कौन है? तो राष्ट्रपति बुलाता है, ध्यान रखिएगा, बुलाएगा कौन? तो राष्ट्रपति बुलाता है, लेकिन इसकी अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष जो होता है इसकी अध्यक्षता करता है। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना कब हुई थी? इंपॉर्टेंट है, पूछा गया प्रश्न है ये। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका उन्नीस सौ तिरानवे में। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ तिरानवे। नेक्स्ट, प्रत्येक राज्य में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों की सूची कौन तैयार करता है? प्रत्येक राज्य में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों की सूची कौन तैयार करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, प्रत्येक राज्य के राज्यपाल की सलाह से राष्ट्रपति। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट बढ़ते हैं, आम आदमी पार्टी का गठन किस वर्ष किया गया था? आम आदमी पार्टी का गठन किस वर्ष किया गया था? तो इसका गठन जो है 2012 में हुआ था। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, 2012। नेक्स्ट, डोंगरी भाषा किस राज्य में बोली जाती है? जो डोंगरी भाषा है किस राज्य में बोली जाती है? तो ये जम्मू कश्मीर में। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट, स्वच्छ भारत अभियान कब आरंभ हुआ था? ये पूछा गया प्रश्न है, टीआरई 3 में ही पूछा गया था ये। स्वच्छ भारत मिशन कब शुरू हुआ था? तो 2 अक्टूबर 2014 को इसकी शुरुआत हुई थी। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अपने जनवरी 1927 के बिहार दौरे से गांधी जी ने दास स्मारक अधिकोष के लिए कितनी राशि इकट्ठा की थी? जनवरी 1927 के बिहार दौरे से गांधी जी ने दास स्मारक अधिकोष के लिए कितनी राशि इकट्ठा की थी? तो चालीस हजार छः सौ पचासी रुपये। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला, बिहार के किस जिला में नहर शुल्क के विरोध में आंदोलन हुए थे? बिहार के किस जिला में नहर शुल्क के विरोध में आंदोलन हुए थे? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, शाहबाद जिले में, ऑप्शन ए। अगला, पटना होम रूल लीग के किस नेता ने विजयादशमी के दिन भारत माता की पूजा प्रारंभ करने का विचार रखा था? तो राय पूरन चंद ने इसका विचार रखा था कि विजयादशमी के दिन भारत माता की पूजा, ठीक है, ऑप्शन सी। अगला, बिहार में राजनीतिक पीड़ित दिवस कब मनाया गया था? बिहार में राजनीतिक पीड़ित दिवस कब मनाया गया था? तो 10 अगस्त उन्नीस सौ उनतीस को, ऑप्शन बी। बिहार में राजनीतिक पीड़ित दिवस 10 अगस्त उन्नीस सौ उनतीस को मनाया गया था। राजेंद्र प्रसाद के नेतृत्व में इस दिन पटना में एक जुलूस निकाला गया जिसमें राष्ट्रीय झंडे के साथ छात्र बड़ी संख्या में शामिल हुए थे। अगला, बिहार के किस जिले में सर्वाधिक चीनी मिल कारखाना है? बिहार के किस जिले में सर्वाधिक चीनी मिल कारखाना है? तो कहाँ पे सर्वाधिक है? तो पश्चिमी चंपारण में सर्वाधिक है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, बिहार का कौन सा जिला नायलॉन उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? कौन सा जिला जो है बिहार का नायलॉन उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो जो मुंगेर है ये नायलॉन के लिए प्रसिद्ध है, ऑप्शन ए। अगला, बिहार में आम अमझौर पहाड़ियों में पायराइट का खान पाया जाता है, वह किस जिले में है? अमझौर पहाड़ी ये पर कहाँ पे है ये? तो ये आपका रोहतास में है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, रोहतास में है ये अमझौर पहाड़ी। अगला है, बेड़िया नामक जनजाति बिहार में कहाँ पाई जाती है? तो बेड़िया नामक जनजाति बिहार में मुंगेर में पाई जाती है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उदयपुर अभ्यारण्य जो बाघ एवं अन्य पशुओं के लिए विख्यात विख्यात है कहाँ पे है? उदयपुर अभ्यारण्य जो बाघ एवं अन्य पशुओं के लिए विख्यात है कहाँ पे है? तो पश्चिमी चंपारण में है ये। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला, बिहार में सली, सलीम अली जुब्बा सहनी बैलाडीला झील अभ्यारण्य स्थित है, तो ये कहाँ पे स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वैशाली में। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, हाल ही में खबरों में रहा शिंकुला पास किस राज्य में स्थित है? खबरों में रहा शिंकुला पास किस राज्य में स्थित है? तो ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय थैलेसीमिया दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय थैलेसीमिया दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो 8 मई को मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष, ऑप्शन बी। अगला, वैश्विक डिजिटल भुगतान प्लेटफॉर्म वीजा ने किसे भारत में नए कंट्री मैनेजर के रूप में नियुक्त किया है? तो सुजाई रैना को। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सुजाई रैना। अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ ने हाल ही में किसे ग्रैंड मास्टर की उपाधि से सम्मानित किया है? मैंने बताया था, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा वैशाली रमेश बाबू को। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, हाल ही में भारतीय नौसेना के उप प्रमुख का कार्यभार किसने संभाला है? भारतीय नौसेना के उप प्रमुख कौन बने हैं? तो कृष्णा स्वामीनाथन बने हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि भारतीय नौसेना के प्रमुख कौन है, ये भी, भी हाल में बने हैं, तो कमेंट बॉक्स में आप लोग जरूर बताइएगा। नेक्स्ट है, किस बॉलीवुड अभिनेत्री को यूनिसेफ इंडिया का नेशनल ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो करीना कपूर खान को यूनिसेफ इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है, ऑप्शन बी। अगला, आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? ध्यान रखिएगा, ये महिला टी ट्वेंटी विश्व कप की बात कर रहा है, इसका आयोजन कहाँ पे? तो बांग्लादेश में किया जाएगा। ठीक है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पुरुष की कहाँ पे हो रहा है? तो पुरुष, पुरुष का जो है अमेरिका और वेस्ट इंडीज में हो रहा है, अभी होगा जून में। अगला है, एनसीपीआई इंटरनेशनल पेमेंट लिमिटेड ने यूपीआई जैसे सेवाओं के लिए किस अफ्रीकी देश के साथ समझौता किया है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यूपीआई के लिए जो है किस देश के साथ समझौता किया गया है? तो नामीबिया। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके पहले यूपीआई कहाँ के, कहाँ कहाँ पे आ चुका है, भारत ने दिया है कहाँ कहाँ पे? तो एक तो आपका जो है श्रीलंका दिया, मॉरिशस और फ्रांस। अब कहाँ पे? तो नामीबिया भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, अमेरिकन एक्सप्रेस कहाँ एक विशाल नया परिसर खोलने के लिए तैयार है? अमेरिकन एक्सप्रेस, तो ये आपका अपना परिसर खोलेगा गुरुग्राम में, ऑप्शन सी। आगे बढ़ते हैं, किस देश ने भारत द्वारा दावा किए गए विवादित क्षेत्रों को दर्शाते हुए सौ सौ रुपए का नया मुद्रा नोट पेश करने की योजना की घोषणा की? तो किसने किया है? तो नेपाल ने।
देखिए, नेपाल सरकार ने लिपुलेख, कालापानी और लिम्पियाधुरा सहित भारत द्वारा दावा किए गए क्षेत्रों को दर्शाते हुए सौ रुपये का एक नया मुद्रा नोट पेश करने की योजना की घोषणा की। इस फैसले से नेपाल और भारत के बीच लंबे समय से चल रहे चले आ रहे सीमा विवाद के कारण तनाव पैदा हो गया है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि नेपाल की राजधानी क्या है और मुद्रा क्या है, और ये भी बताइए वीडियो कैसी लगी। ठीक है, ये रहे आज के प्रश्न। Thank you for watching.